ओम शांति। आज 14 जून 2023 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा ने सभी ब्राह्मणों को उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी की याद दिलाई। आप ब्राह्मण बच्चों पर बहुत बड़ी जवाबदारी है। सबसे बड़ी जवाबदारी है स्वयं पावन बनना, औरों को भी पावन बनाना। उसके लिए निरंतर शिव बाबा की याद में रहना है। बाबा से प्रतिज्ञा करनी है और उस प्रतिज्ञा को पूरा निभाना है। साथ साथ इसी समय तुम बच्चे, ये जो गायन है कि तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुमरी कृपा से सुख घनेरे। आप मात पिता से मिलते हो, उनके सम्मुख बैठते हो। बाबा सतो प्रधान संन्यास सिखाते हैं। घर गृहस्थ में रहते, जिम्मेवारियां निभाते, बुद्धि से पुरानी दुनिया को भूल जाना है। ये बेहद का संन्यास बेहद का बाप ही सिखाते हैं। बाबा ने याद दिलाया। बाबा ही कहते हैं, देह सहित देह के सब संबंधों को भूलो, मुझे याद करो। सर्वधर्मान परित्यज्य मामिकम शरणम व्रज। देह को भी भूलो, देह के संबंधों को भी भूलो, केवल एक मुझे याद करो। मेरी याद से तुम्हें माया जीत, जगत जीत बनना है। कल्प में एक बार बाबा आकर राजयोग सिखाते हैं, जिससे आप मनुष्य से देवता बन जाते हैं। बाबा कहते ये भूल कभी नहीं करना कि आप बाबा को भूल जाओ, नहीं तो धर्मराज बहुत कड़ी सजाएं देंगे, पापों का बोझा भी उतरेगा नहीं। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा कहते मीठे बच्चे, तुम्हारा है सतो प्रधान संन्यास। तुम देह सहित सारी पुरानी दुनिया को बुद्धि से भूल जाते हो। तुम्हारा है सतो प्रधान संन्यास, तुम देह सहित सारी पुरानी दुनिया को बुद्धि से भूलते हो। क्वेश्चन है, तुम ब्राह्मण बच्चों पर कौन सी जवाबदारी बहुत बड़ी है? तुम ब्राह्मण बच्चों पर कौन सी जवाबदारी बहुत बड़ी है? तुम्हारे पे जवाबदारी है पावन बनकर सारे विश्व को पावन बनाने की। इसके लिए तुम्हें निरंतर शिव बाबा को याद करते रहना है। याद ही योग अग्नि है जिससे आत्मा पावन बनती है, विकर्म विनाश हो जाते हैं। याद ही योग अग्नि है जिससे आत्मा पावन बनती है, विकर्म विनाश हो जाते हैं। गीत है, दुखियों पर रहम करो माँ बाप हमारे। ओम शांति।
बच्चों ने गीत सुना कि हम बच्चे हैं। जब बाबा बच्चे कहते हैं तो बाबा के सामने सब ज्योति बिंदु आत्माएं होती हैं। तुम्हारा जरूर वह बाप है। अब बाप को बच्चे कभी भी सर्वव्यापी नहीं कहते। लौकिक बाप के बच्चे कभी ऐसा नहीं कहेंगे कि हमारा बाप सर्वव्यापी है। ये बेहद का बाप समझाते तुम सब बच्चे हो, तुम्हारा बाप है परम पिता। परमात्मा को सुप्रीम सोल भी कहते हैं। परम माना सुप्रीम, आत्मा माना सोल। तो जरूर सब बच्चे हैं और एक बाप है। सब भक्त एक भगवान को याद करते हैं। जिसको याद किया जाता उनका जरूर नाम रूप देश काल होता है। उनको बेअंत नहीं कहा जा सकता। मनुष्य ईश्वर बाप को बेअंत कहते आए, उनका कोई अंत पा नहीं सकते। फिर कहते सर्वव्यापी है, ये तो बड़ा अनर्थ हो गया। पत्थर ठीक कर सब में ईश्वर है, उनको फिर बेअंत कहते हैं। बच्चे बाप को भूल गए, इसलिए सारी मनुष्य सृष्टि नास्तिक पतित कही जाती है। हर एक नर नारी पतित है, तभी तो पतित से पावन बनाने वाले बाप को याद करते हैं। इस दुनिया में कोई को भी महान आत्मा नहीं कहा जाता। पवित्र आत्मा पतित दुनिया में हो नहीं सकती। बापू गांधी जी भी कहते थे पतित पावन सीताराम। ये मनुष्य के लिए कहते, पानी की गंगा के लिए तो नहीं कहा। यह है झूठ, झूठी माया, झूठी काया, झूठा सब संसार। सचखंड था, जबकि नई दुनिया में नया भारत था। अब वही भारत पुराना हो गया। भारत जब स्वर्ग था तो उसको नया भारत कहते थे। पाँच चार वर्ष हुए, त्रेता में दो कलाएं कम हो गई। इस समय तो कलयुग है, इसे कहा जाता पुरानी दुनिया। पुरानी दुनिया में पुराना भारत। वर्ल्ड नई भी होती है, पुरानी भी होती है। अब है पुरानी दुनिया, सब मनुष्य नास्तिक हैं, इसलिए इसे दुख धाम कहा जाता। फिर इस दुख धाम को सुख धाम बाप ही बना सकते हैं। भारत जो पावन था वो पतित बन गया। प्योरिटी थी तो पीस प्रॉस्पेरिटी भी थी, पवित्रता थी तो शांति भी थी, समृद्धि भी थी। भारत की आयु एवरेज बड़ी थी, अभी तो बहुत छोटी है। भारत रोगी कब से बना दुनिया नहीं जानती। ऐसे नहीं कहेंगे कि परंपरा से रोगी है। भक्ति शुरू द्वापर से होती है। कलयुग का जब अंत होता है तब बाबा आकर ज्ञान देते हैं। ज्ञान है ज्ञान सागर के पास। ज्ञान का सागर नॉलेजफुल, ये उस बाप की ही महिमा है। वो मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है। सर्वव्यापी कहने से बाप बच्चे का लव नहीं रहता। यह है ऑर्फन दुनिया, सब आपस में लड़ते रहते हैं, इसलिए इसको रौरव नर्क कहा जाता। भारत स्वर्ग था, अब नर्क है। ये किसी को पता नहीं पड़ता कि हम नरकवासी हैं, तो जरूर नरक से ट्रांसफ़र होंगे। परंतु ऐसे नहीं कि नरकवासी पुनर्जन्म फिर स्वर्ग में ले सकते हैं। वह पुनर्जन्म सब नरक में ही लेते हैं। नरक को ही पति दुनिया कहा जाता। निर्वाण धाम आत्माओं के रहने का स्थान है।
निर्वाण धाम परम धाम को ही कहते हैं, वो सब आत्माओं के रहने का स्थान है जिसको निराकारी दुनिया कहा जाता। आत्मा स्टार इमॉर्टल है, शरीर मॉर्टल है, शरीर विनाशी है, आत्मा अविनाशी है। आत्मा को एक शरीर छोड़ दूसरा लेना पड़ता। चौरासी जन्मों का भी गायन है, चौरासी लाख जन्म कहना भी गपोड़ा है। बाबा समझाते, जो भी आत्मा पार्ट बजाने आती है आकर ऑर्गन्स में प्रवेश करती है, परंतु सबके चौरासी जन्म भी नहीं हो सकते। सतयुग में जो देवी देवता होंगे उनके चौरासी जन्म होंगे। जो सतयुग के प्रथम जन्म में आएंगे उन्हीं के ही टोटल चौरासी जन्म होंगे। बाबा कहते आगे भी कहा था कि तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, मैं बताता हूँ। तुम हो ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ। अच्छा, ब्रह्मा का बाप कौन है? ब्रह्मा का बाप शिव। ब्रह्मा विष्णु शंकर हैं शिव बाबा के बच्चे, उनको भी अपना सूक्ष्म शरीर है। परम पिता परमात्मा को अपना शरीर नहीं है। बाबा कहते मेरा नाम है शिव, भले कोई रुद्र भी कहते हैं, कोई सोमनाथ कहते हैं, हूँ तो मैं निराकार। बरोबर भारत में शिव के मंदिर भी हैं। ज्ञान का सागर परम पिता परमात्मा को कहा जाता, श्री कृष्ण को नहीं, वो तो सतयुग का प्रिंस है, उनमें आदि मध्यंत का ज्ञान नहीं है। सतयुगी देवताओं में भी ज्ञान नहीं है। तुम जानते हो अभी हम हीरे तुल्य बन रहे हैं। परम पिता परमात्मा के सिवाय कोई भी राजयोग सिखा ना सके। श्री कृष्ण को परमात्मा नहीं कह सकते। परमात्मा सिर्फ एक निराकार को कहते हैं और उस बाप को सब भूल गए, ज्योति बिंदु बाबा को सब भूल गए। इस समय सब पतित तमो प्रधान है। बाबा कहते सारा वैरायटी मनुष्य सृष्टि का झाड़ है, तमो प्रधान रोगी दुखी हैं। भारत कितना ऊंच था, अभी तो कंगाल है। शास्त्रों में कल्प की आयु लाखों वर्ष लिख दी, समझते कलयुग को भी चालीस हजार वर्ष चलना है। बाबा समझाते यह घोर अंधियारा, अब ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेर विनाश। बाबा ज्ञान सूर्य है, बाबा आते हैं अज्ञान का अंधकार नष्ट करते हैं, वो आकर अज्ञान घोर अंधियारे को मिटाते हैं। अब है ब्रह्मा की रात। सतयुग त्रेता को ब्रह्मा का दिन कहा जाता, तो तुम हो ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ, ब्रह्मा के बच्चे। ब्रह्मा तो विश्व अथवा स्वर्ग का रचयिता नहीं है, निराकार हेवनली गॉड फादर की ही महिमा है। वो आकर राजयोग सिखाते हैं। निराकार शिव बाबा राजयोग सिखाते हैं। बाबा कहते हैं हे बच्चे, आत्माओं से बात करते हैं, आत्मा ही सब कुछ सुनती है, धारण करती है, संस्कार ले जाती है। जैसे बाबा ने समझाया, लड़ाई के मैदान में मरते हैं तो संस्कार के अनुसार जन्म ले फिर लड़ाई में चले जाएंगे। इस समय सबकी आत्माएं तमो प्रधान है, सब एक दो को दुख देते रहते हैं। सबसे बड़ा दुख कौन देता है?
जो तुम्हें परमात्मा से बेमुख करते हैं। इसलिए शिव बाबा कहते बच्चे उन सबको छोड़ो, गॉड इज वन कहा जाता। तुम सब ब्राइड्स हो, मैं हूँ ब्राइड ग्रूम। तुम आत्माएं सजनिया हो, मैं तुम्हारा साजन हूँ। हे सजनिया, तुम बिल्कुल लायक नहीं हो स्वर्ग में चलने के लिए। माया ने तुम्हें बिल्कुल नालायक बना दिया। यह है रावण राज्य, सतयुग में है राम राज्य। राम शिव को कहा जाता। अब तुम हो ब्राह्मण। परम पिता परमात्मा जो स्वर्ग की स्थापना करते हैं, उनसे तुम वर्षा ले रहे हो। भारतवासियों को स्वर्ग का वर्षा मिल रहा है। कलश माताओं पर रखा, माता गुरु बिगर किसी का भी कल्याण नहीं होता। जिसके लिए गाते हैं त्वमेव मातश्च पिता, फिर उन्हें सर्वव्यापी कह देना ये बड़ी भूल है। मात पिता को फिर बेअंत कह देते। गाते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुमरी कृपा से सुख घनेरे। फिर बाप पर दोष कैसे रखते हैं? बाप तो आकर पतित से पावन बनाते हैं। एक तरफ कहते हैं आपकी कृपा से सुख घनेरे, फिर उन पर दोष रख देते। बाप तो आकर पतित से पावन बनाते, पतित रावण बनाते हैं। अभी रावण राज्य खत्म हो, राम राज्य शुरू हो जाएगा। इस चक्र को अच्छी रीति समझना है। बेहद की हिस्ट्री ज्योग्राफी बेहद का बाप ही सुनाएंगे। यह रुद्र ज्ञान यज्ञ श्री कृष्ण का यज्ञ नहीं, ये गीता का राजयोग है, परंतु श्री कृष्ण कोई ज्ञान नहीं देते हैं। श्रीमद् भगवत गीता में प्राचीन राजयोग का वर्णन है, वो बाबा के सिखाते हैं। यह रुद्र शिव भगवान उवाच, रुद्र ज्ञान यज्ञ से विनाश ज्वाला प्रकट हुई। अब तुम बच्चे आए हो माता पिता से स्वर्ग का वर्षा लेने। ये कोई अंधश्रद्धा नहीं, यूनिवर्सिटी व कॉलेज में कोई अंधश्रद्धा नहीं होती। यहाँ पर अंधश्रद्धा की कोई बात नहीं। तुम बाप से बेहद का वर्षा लेने के लिए, मनुष्य से देवता बनने के लिए आए हो। बाबा से वर्षा लेना है, मनुष्य से देवता बनने आए हो। ये गॉड फादरली यूनिवर्सिटी है। बाबा समझाते ये भारत दैवी राजस्थान था, हीरे जवाहरात के महल बनते थे। भक्ति मार्ग में सोमनाथ का मंदिर कितना बड़ा बनाया, उससे पहले क्या होगा? भक्ति में इतना बड़ा सोमनाथ का मंदिर बनाया तो उससे पहले क्या होगा? अभी तो भारत कंगाल है, फिर सिरताज बनाना बाप का काम है। अब तुम बच्चे जानते हो हम मात पिता के सम्मुख बैठे हैं और 21 जन्मों का सुख पा रहे हैं। बाबा कहते हे आत्माएं मुझे याद करो, मैं तुम्हारा गाइड लिबरेटर हूँ। वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी कैसे रिपीट होती है ये बच्चों को समझाया जाता। इसमें अंधश्रद्धा की कोई बात नहीं। तुम्हारा है सतो प्रधान बेहद का संन्यास, आपका है सतो प्रधान संन्यास। तुम पुरानी दुनिया को बुद्धि से छोड़ते हो, इसलिए बाबा कहते सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज।
देह सहित देह के जो भी संबंध है सबको भूल अपने को अशरीरी आत्मा समझो। बाबा कहते इस देह का भान छोड़ो, मुझ बाप को याद करने से तुम्हारे पाप भस्म हो जाएंगे। मुझे याद करो, जो भी पाप है वो भस्म हो जाएंगे। निरंतर मुझे याद करो और कोई उपाय नहीं, अंत तक याद करना है। माया जीते जगत जीत बनना है। माया पर जीत एक शिव बाबा ही पहना सकते हैं। माया पांच विकारों को कहते हैं, माया पर जीत बाबा ही पहना सकते हैं। अच्छा, अब बाप शिव शक्तियों द्वारा भारत पर अविनाशी बृहस्पति की दशा लाते हैं। शिव के साथ जुड़ी हैं शिव शक्तियाँ, वो भारत पर स्वर्ग स्थापन करने में मदद करती हैं, भारत पर अविनाशी बृहस्पति की दशा लाती हैं। बाबा कहते हैं मैं स्तन का लोन लेकर इनका नाम ब्रह्मा रखता हूँ। तुम ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ वर्षा लेते हो शिव बाबा से, याद भी शिव बाबा को करना है। वो कहते हैं मेरा नाम एक ही शिव है, तुम भी आत्मा हो, परंतु तुम शरीर लेते और छोड़ते हो, इसलिए जन्म बाई जन्म तुम्हारे नाम बदलते हैं। चौरासी जन्म लेंगे, चौरासी नाम पड़ेंगे। सबके तो चौरासी जन्म नहीं होंगे, कोई के अस्सी, कोई के साठ, कोई के पाँच छः जन्म भी हो सकते हैं। मेरा नाम एक ही शिव है। शिव बाबा को याद करते रहो तो विक्रम विनाश होंगे। एक बाबा को याद करते रहो, विक्रम विनाश होंगे। योग अग्नि बिगर कोई पावन बन नहीं सकता। तुमने प्रतिज्ञा की है बाबा हम पवित्र बन, भारत को पवित्र बनाए फिर राज्य करेंगे। शिव बाबा को याद नहीं करते तो गोया अपने को पतित बनाते हैं, याद नहीं करते तो और ही पतित बनाते जाते, फिर धर्मराज की बहुत कड़ी सजा खानी पड़ेगी। तुम्हारे पर बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बाबा को याद करते रहना बहुत बड़ी जिम्मेवारी है। बाबा को याद करते रहना, यह रूहानी यात्रा। अच्छा, मीठे मीठे सिक्किलदे बच्चों प्रति नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार मात पिता बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज धारणा के लिए सार से पहले हम मातेश्वरी जी के महावाक्य सुनते हैं। मातेश्वरी जी के मधुर महावाक्य, ओम शब्द का यथार्थ अर्थ क्या है? जब हम ओम शांति कहते हैं तो पहले पहले ओम शब्द के अर्थ को पूर्ण रीति से समझना है। अगर कोई से पूछा जाए ओम का अर्थ क्या है, तो वो लोग ओम का अर्थ बहुत लंबा चौड़ा सुनाते हैं।
ओम का अर्थ ओंकार बड़े चौड़े आवाज़ से बोलते हैं। इस ओम पर फिर लंबा चौड़ा शास्त्र बना देते। वास्तव में ओम का अर्थ कोई लंबा चौड़ा नहीं है। अपने को तो स्वयं परमात्मा ओम का अर्थ बहुत ही सरल सहज रीति से समझाते हैं। वो भी अर्थ परमात्मा से मिलने के लिए ही समझाते हैं। परमात्मा साफ कहते, बच्चे ओम का अर्थ है मैं आत्मा हूँ, मेरा असली धर्म शांत स्वरूप है। ओम का अर्थ क्या है? मैं आत्मा हूँ, मेरा असली धर्म शांत स्वरूप है। अब इस ओम के अर्थ में उपस्थित रहना है। तो ओम का अर्थ मैं आत्मा परमात्मा की संतान हूँ। मुख्य बात ये हुई कि ओम के अर्थ में सिर्फ टिकना है, बाकी मुख से बैठकर ओम ओम का उच्चारण नहीं करो। बुद्धि में ये निश्चय रख के चलना है। ओम का जो अर्थ है उस स्वरूप में स्थित रहना है। बाकी वो लोग ओम का अर्थ लंबा चौड़ा सुनाते हैं मगर उसके स्वरूप में स्थित नहीं रहते। परंतु हम तो ओम का स्वरूप जानते हैं, तब उस स्वरूप में स्थित होते हैं। अब ये भी जानते हैं कि परमात्मा बीज रूप है और उस बीज रूप परमात्मा ने इस सारे झाड़ को कैसे रचा। परमात्मा ज्योति बिंदु है, बीज रूप है, उन्होंने कैसे सारी नॉलेज दी, ये सारी समझ इस समय मिलती है। धारणा के लिए सार अटेंशन से सुनेंगे। पहली बात, निरंतर एक बाप की याद से माया जीत जगत जीत बनना है। पवित्र बनकर भारत को पवित्र बनाना है। बुद्धि से पुरानी दुनिया का संन्यास करना है। देह भान को भूलने का अभ्यास करना है। देही अभिमानी रहना है। अटेंशन से सुनेंगे। निरंतर एक बाप की याद से माया जीत जगत जीत बनना है। पवित्र बनकर भारत को पवित्र बनाना है। बुद्धि से बेहद पुरानी दुनिया का संन्यास करना है। इस देह भान को भूलने का अभ्यास करना है। देही अभिमानी रहना है। वरदान है किसी से किनारा करने की बजाय सबका सहारा बनने वाले विश्व कल्याणकारी भव। किसी से किनारा करने की बजाय सर्व का सहारा बनने वाले विश्व कल्याणकारी भव। सारे कल्प में ब्रह्मा बाप और ईश्वरीय परिवार के संबंध संपर्क में आने वाली आप श्रेष्ठ आत्माएं हो। आप किनारा करने वाले नहीं हो, लेकिन विश्व का सहारा बनने वाली विश्व कल्याणकारी आत्मा हो। परिवार के अविनाशी प्यार के धागे के बीच से निकल नहीं सकते, इसलिए कभी भी किसी बात में, किसी स्थान से, किसी सेवा से, किसी साथी से किनारा करके अपनी अवस्था अच्छी बनाने का संकल्प नहीं करना। कभी-कभी हम डिस्टर्ब हो जाते तो हम क्या सोचते हैं, स्थान ही बदल लेते हैं, या इस व्यक्ति से नहीं बनती इसको छोड़ो। बाबा कहते हैं आपको कभी किसी से किनारा नहीं करना। अगर ये आदत डाली तो कहीं भी टिक नहीं सकेंगे। जहाँ भी हिसाब किताब है वो क्लियर करने हैं याद से, समझ से, ज्ञान योग की शक्ति से। वहाँ से पलायनवाद नहीं होना चाहिए। बहुत गुह्य बात आज बाबा ने समझाई कि परिवार के अविनाशी प्यार के धागे के बीच से आप निकल नहीं सकते। इसलिए कभी किसी बात में, किसी स्थान से, किसी सेवा से, किसी साथी से किनारा करके अपनी अवस्था अच्छी बनाने का संकल्प नहीं करना। अगर ये आदत डाली तो कहीं भी टिक नहीं सकेंगे। स्लोगन है, कर्म भोग का वर्णन करने की बजाय कर्म योग की स्थिति का वर्णन करो। कभी-कभी हम बीमारियों का वर्णन करते हैं, व्याधियों का वर्णन करते हैं, उसकी बजाय कर्म योग की स्थिति का वर्णन करो। कैसे कर्म करते हैं हम शिव बाबा को याद करते हैं, याद से शक्ति कैसे मिलती है, ये वर्णन करो। अभी आज चलते फिरते हम अभ्यास करेंगे, मैं विश्व कल्याणकारी आत्मा हूँ। एकाग्र हो जाएंगे, शक्तिशाली स्थिति में बैठेंगे, अंतःकरण से स्वीकार करेंगे, मैं विश्व कल्याणकारी आत्मा हूँ। सारा विश्व मेरा परिवार है। जो आत्मा जैसी है मैं दिल से उसे स्वीकार करती हूँ। बाबा से वायदा करती हूँ, मुझे सबका सहारा बनना है, किसी से किनारा नहीं करना। मुझे अपनी अवस्था को याद से, समझ से, ज्ञान योग की ताकत से अच्छा बनाना है। मैं विश्व कल्याणकारी आत्मा हूँ। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
ओम शांति। अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती। इसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक करें।